सर, Bangladesh में Sheikh Hasina के खिलाफ मुकदमे, उनकी संपत्ति की जब्ती, उनकी पार्टी के कार्यकर्ताओं पर कार्रवाई क्या दर्शाती है? कहीं अंतरिम सरकार अपने उद्देश्य से भटक तो नहीं रही है?
जहां तक हम बात कर रहे थे Bangladesh की, Bangladesh में देखिए जब से Muhammad Yunus की आ, सरकार बनी है, मतलब एक एक है कि वो सरकार तो क्या सरकार के वो आ, नेता बनाए गए हैं, तब से उनका मुझे लग रहा है एक ही, और जिन लोगों ने उनको बनाया है रादर, उनका एक ही उद्देश्य है, एक ही एम लेके चल रहे हैं कि Sheikh Hasina और या उनकी पार्टी जो बीएनपी है उसको जो है उस पर एक्शन लिया जाए। और अभी उनके खिलाफ तकरीबन डेढ़ सौ केस फाइल हुई हैं Sheikh Hasina के खिलाफ विरुद्ध, और उनमें करीब 130 के आसपास तो जो नॉर्मल केसेज हैं, मर्डर के केसेज हैं रादर 135 है 136, फिर उनके जेनोसाइड के केसेज हैं, और कुल मिलाकर के डेढ़ सौ केसेज हैं। और जो Bangladesh का इंटरनेशनल क्राइम्स कंट्रोल ट्राइब्यूनल है उसने अरेस्ट वारंट इशू किया है Sheikh Hasina के खिलाफ। उनके कोई कुछ लीडर्स मारे गए हैं, कुछ को का, काफ़ियों को अरेस्ट किया गया है, स्टूडेंट्स भी अंडरग्राउंड हैं, निकल नहीं पा रहे हैं बाहर। तो अभी जो है देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा वो टारगेट ही कर रहे हैं सिर्फ Sheikh Hasina को, जो अभी भारत में हैं। हाँ, ये ज़रूर था कि वहाँ तकरीबन जब डिमॉन्स्ट्रेशंस हो रहे थे, वो जो स्टूडेंट्स और बाकी लोगों का 700 लोग मारे गए थे तकरीबन, लेकिन वहाँ लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन थी और कुछ आपसी जो बाहरी ताकतें थी उनकी वजह से था कि बाहरी ताकतों की वजह से लोग वहाँ पर ऐसा कर रहे थे कुछ लोग, और आपस में भी कुछ लोग आ, उन्होंने आ, इस तरह की कार्रवाइयाँ की हैं। लेकिन आ, जो Bangladesh की अभी सरकार है, जिसको कि देखना चाहिए था Bangladesh कितना उभर रहा था आगे, जो इकोनॉमी इतनी आगे चल रही थी खासकर टेक्सटाइल सेक्टर में, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ रहे थे, अब सब डाउन हो गए हैं। Bangladesh का ग्रोथ जो तकरीबन पाँच दशमलव आठ परसेंट था, फाइव पॉइंट एट परसेंट, अब थ्री पॉइंट एट परसेंट तकरीबन हो गया है। वर्कर्स हैं नहीं, बाहर की कंपनीज अभी आ नहीं रही हैं माहौल देख करके, तो वहाँ काफ़ी मुश्किल हो गया है।
हालांकि भारत के साथ Bangladesh की एक्सट्रेडिशन ट्रीटी है कि एक दूसरे को क्रिमिनल्स के या भगोड़े हैं उनको जो है ला सकते हैं, लेकिन सवाल ये उठता है कि Sheikh Hasina को, Sheikh Hasina खुद आई हैं वहाँ से, Bangladesh से, उन्होंने अभी तक रिजाइन नहीं किया है एज ए प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि प्रेसिडेंट को रिजिग्नेशन देती, इस्तीफा देती है अपना, जो नहीं दिया उन्होंने, या स्पीकर से, पार्लियामेंट में उनके स्पीकर को देती, तो ऐसा कुछ हुआ नहीं है। तो जो आ, कानूनी प्रक्रिया है वो शायद इस पर चलेगा, क्योंकि वहाँ कोई नया प्रधानमंत्री का ना इलेक्शन हुआ है ना कोई अपॉइंट हुआ है, तो कह दें वो अभी भी प्रधानमंत्री हैं। और अभी जो वहाँ पर आ, उन्होंने कहा है कि इलेक्शंस होंगे, इससे पहले वो लोग न्यू इलेक्टोरल रोल बनाएंगे। मोहम्मद, और यहाँ तक कुछ समय पहले तक Sheikh Hasina ने कहा था कि मैं वापस आने को लिए तैयार हूँ वहाँ। हालांकि Muhammad Yunus जो कि अभी गवर्नमेंट के मुखिया हैं वहाँ पर, उन्होंने ये नसीहत दी है Sheikh Hasina को कि वो ज़्यादा कुछ बोले नहीं, पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं दें। लेकिन जैसे मैंने कहा, देखिए Bangladesh की इंटरनल प्रॉब्लम काफ़ी है इकोनॉमी की, वहाँ पर फॉरेन डेट ज़्यादा है, रिजर्व्स फॉरेन जो अपना एक्सचेंज रिजर्व्स हैं बहुत कम हो गया है उनके पास, और इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, बेसिक चीज़ों की कमी हो रही है वहाँ पर, एक्सपोर्ट्स जैसे मैंने कहा काफ़ी कम हो गए हैं। और चीन जो है उनके यहाँ सबसे बड़ा इन्वेस्टर था अभी तक। चीन ने बीआरआई, पद्मा ब्रिज उनके यहाँ उस पर इन्वेस्ट कर रखा था बनाने में, पायरा जो पावर प्लांट है वहाँ पर, लेकिन वो भी अभी थोड़ा धीमा पड़ रहा है वहाँ पर। भारत ने बहुत कुछ इन्वेस्ट किया हुआ था इंफ्रास्ट्रक्चर में वहाँ पर, टाटा मोटर्स, हीरो कॉर्प जो है, ये सारे वहाँ पर इन्वेस्ट किए हुए थे। अब क्या होगा, क्योंकि डाउन हो गया अभी, तो मुश्किल चल रहा है। और सब पता है कि ये फॉरेन इंटरफेरेंस की वजह से ये हालत हुई है। और कुछ समय बाद चीन को खुद समझ, ए, Bangladesh को खुद समझ में आएगा श्रीलंका और मालदीव्स की तरह कि जिस रास्ते पर वो चल रहे हैं वो उनके लिए, उनकी जनता के लिए, उनके लोगों के लिए, उनके भविष्य के लिए ठीक नहीं है। और मदद जो है हर एक चीज़ में पड़ोसी ही कर सकता है, भारत ही कर सकता है। तो मुझे लगता है कि उनको फिर भारत के पास ही आना पड़ेगा और ये जो अंतरिम सरकार है उसको सोचना पड़ेगा कि बजाय भारत विरोधी या भारत के विरुद्ध सोच या Sheikh Hasina की टारगेटिंग करने से उनको बहुत कुछ नहीं मिलेगा, बल्कि उनको जो है अपने देश में, अपने देश के लोगों के हित के लिए ध्यान देना पड़ेगा।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।